हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपके लिए फिर एक बड़ी न्यूज़ लेके आए हैं, बड़ी जानकारी लेके आए हैं। जो आपके PF की जो KYC है वो बहुत KYC reject हो रही है आजकल। बहुत प्रेजेंट में मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। प्रेजेंट में आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर अगर आप रिकॉर्ड को देखोगे तो रिकॉर्ड के अनुसार हम आपको यहाँ से दिखा देते हैं। जो KYC है बहुत reject हो रही है और आप यहाँ देख सकते हो रीमार्क में आपको यहाँ नजर आ रहा होगा reject due to name mismatch. तो यहाँ पर यह एरर को देते हुए KYC अब बहुत ज़्यादा reject हो रही है। आपको मैं यहाँ से एक फ़ोटो के माध्यम से दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैं जो आपको जो चीज़ दिखा रहा हूँ उसको मैं क्लियर कर रहा हूँ, उसको आपको ध्यान देना है मैं क्या बोल रहा हूँ। यहाँ पर एक्शन टाइम अगर आप देख पा रहे होंगे तो एक्शन टाइम में आपको दिख रहा होगा यहाँ पर 4 फरवरी 2023 का यहाँ पर एक हमने KYC किया था। उससे पहले था KYC online जो पोर्टल पर चढ़ाते हैं, ठीक है ना, वो तो अलग टाइम था। और 4 फरवरी 2023 को इस पर एक्शन हुआ है, एक्शन टाइम आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पर इसको reject due to name mismatch के कारण इसको reject कर दिया है। यहाँ पर इसी बंदे का नहीं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपके साथ भी यही प्रॉब्लम हो रही होगी। आप अपना बैंक अकाउंट को जैसे ही link कर रहे हो, अपडेट कर रहे हो अपने PF या uan के साथ जैसे ही आप जोड़ रहे हो, तो उस समय वह कुछ मतलब कि टाइम के लिए तो वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस दिखाती है। वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस दिखाने के बाद में आपका क्या होता है, वह KYC कुछ दिनों बाद आप चेक करोगे, एक या दो दिन बाद, तो वह आपकी KYC दिखाती है pending with employer for digital signature, ठीक है ना। उसके जस्ट बाद आपको वह KYC का आप चेक करते हो, आपका जब भी एम्प्लॉयर उसको चेक करता है, उसको जो भी एक्शन लेता है, उसके बाद आज बहुत मैं आपको बता रहा हूँ बहुत केस ऐसे हो रहे हैं जो PF की जो KYC है बैंक की वह reject हो रही है। और reject इसी कारण से हो रही है, उसमें लिखा आता है नेम मिसमैच, बस ओनली यही उसका सब्जेक्ट है और यही उसका एक आंसर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसी का मैं आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ, आपको ध्यान देना है। अब आपको यहाँ पर जो भी आपने अकाउंट अपना दे रखा है, ठीक है, उसको आप चेंज करिए। मैं जो बोल रहा हूँ आपको मेरी बात पर ध्यान देना है। आपको वह अकाउंट चेंज करना है, दूसरा अकाउंट आपको यहाँ पर इसके साथ अपडेट करना है। याद रखना मेरी बात को, यहाँ पर आपको अपडेट करना है दूसरा अकाउंट। उस अकाउंट को आप जब ओपन करवाते हो तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, जब भी आप ओपन करवाओ नया अकाउंट, आप किसी भी बैंक का करवा सकते हो, याद रखें सेम बैंक में आपको दोबारा कभी भी अकाउंट नहीं खुलवाना है। यही चीज़ आपको याद रखनी है। और उसी बैंक की सेम की आपको कभी KYC नहीं करनी है। आपको बैंक चेंज करना है KYC करवाने के लिए। आपको बैंक का पहले अकाउंट नंबर ओपन करवाना है। खाता जब वो आपका ओपन हो जाएगा नए बैंक का, तब जाके आप उसकी KYC अपडेट करिए अपने PF UAN के साथ, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप जब अकाउंट खुलवाते हो उस समय की मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। आप ओनली अपने आधार कार्ड के अंदर जो डिटेलें होती है उसी को आपको देना है। और आप पैन का, पैन भी क्या होता है, बैंक अकाउंट खोलने के लिए पैन की भी डिमांड होती है। तो आपको ये याद रखना है कि जो आधार कार्ड के अंदर जो डिटेल है वह सेम है और आपके पैन में जो डिटेल है वह सेम है, और उसके बाद ही आप अपना अकाउंट को खुलवाएं, क्योंकि सेम डिटेल होगी तभी जाके आपका अकाउंट ओपन होगा सही नेम से। और आपके PF के अंदर भी जो डिटेल है सेम नेम और आपका फादर नेम सेम होना चाहिए। क्या होता है, PF के अंदर जो फादर नेम है वह कुछ अलग होता है और आपके आधार कार्ड में फादर नेम में कुछ स्पेलिंग का मिसमैच होता है। ये स्वयं के आपके भी हो सकता है खुद के में, ठीक है। ये चीज़ आपको नोट कर लेनी है, मैं आपको जो चीज़ बोल रहा हूँ। और जब भी आप KYC करो, इसकी जांच पड़ताल करने के बाद ही आप नेक्स्ट टाइम दूसरे बैंक को अकाउंट खुलवाने के बाद में आप उसमें अपडेट करिए अपने PF या uan के साथ। अगर आपसे नहीं होता है कि KYC हम कैसे करें, PF के साथ कैसे जोड़ें, तो उसका ऑलरेडी मेरे चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा कि आप अपने PF या uan के साथ बैंक अकाउंट को कैसे link करें, ठीक है। आपको समझ में आ रही होगी मेरी बात। तो इस प्रकार से आप अपने बैंक को जोड़ सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना जो भी सॉल्यूशन है आप अपने खुद से कर पाओगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा कि PF का और uan के साथ आप अपने बैंक अकाउंट को जो भी नया खुलवाते हो उसको खुद से आप अपने मोबाइल की सहायता से अटैच कर पाओगे और आपकी KYC हो जाएगी। कुछ दिनों बाद उस पर एक्शन हो जाएगा और आपकी वह KYC अप्रूव्ड हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। आपको मेरी बात समझ में आपको आ गई होगी। तो इस प्रकार से आप अपने बैंक की KYC को कर सकते हो। अगर reject दिखा रही है तो आप एक बार इस चीज़ को, मेरी को जो मैंने बताया है, इसको आप एक बार इस्तेमाल करना, आजमाना, आपका काम हो जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से आप अपनी reject जो KYC आजकल दिख रही है उसको कैसे आप अप्रूव करवा सकते हो। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।